नमस्कार, आप देख रहे हैं IndiaTV, आपके साथ मैं हूं मीनाक्षी जोशी। डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम कहते थे, सपने वो नहीं होते जो बंद आंखों से देखे जाते हैं, सपने वो होते हैं जो आपको रात भर सोने ना दें। ऐसा ही एक सपना साकार हो रहा है। 500 वर्षों की प्रतीक्षा के बाद राम भक्तों को ram mandir मिल रहा है। प्रभु श्री राम अपने मंदिर में विराजमान होने जा रहे हैं और रामोत्सव की शुरुआत हो चुकी है। बस शुभ घड़ी का इंतजार किया जा रहा है और ऐसे में बेहद खास मेहमान हमारे साथ आज साक्षात्कार में जुड़ रहे हैं, जो बीते 64 वर्षों से राम की सेवा में लीन है। 930 से ज़्यादा राम कथाएं आप कर चुके हैं और ram mandir के निर्माण में जो सबसे बड़ा दान है, तकरीबन साढ़े अट्ठारह करोड़ से ज़्यादा का दान वो इन्होंने किया है, इनके सौजन्य से हुआ है। मैं स्वागत करती हूँ morari bapu का। बापू, बहुत स्वागत है आपका।
स्वागत, जय सिया राम, खुश रहो।
बापू, अगर मैं ये बोलूँगी कि सबसे बड़ा दान आपने किया है तो आप ये कहेंगे कि ये तो राम जी की कृपा से हुआ है। इसलिए मैं आपसे ये पूछती हूँ कि आज आप कैसा अनुभव कर रहे हैं, एक इतना बड़ा स्वप्न है वो साकार हो रहा है।
पहली बात तो ये कि ये जो ram mandir के लिए जो श्रद्धा सुमन चढ़ाया गया वो व्यासपीठ ने किया है और व्यासपीठ की, व्यासपीठ के विनय पर देश दुनिया में जो मेरे फ्लावर्स हैं, इन लोगों ने राशि इकट्ठी की और हमने दी। हम तो इसमें निमित्त हैं। लेकिन आज जो रामोत्सव शुरू हो चुका है, आज के अखबारों के मुताबिक प्रतिष्ठा की विधियां भी शुरू हो चुकी हैं, तो ये हम सब के लिए बहुत बड़ा परमानंद का विषय है। और मेरे लिए तो खास, क्योंकि मैं इतने सालों से राम को भज रहा हूँ, राम को गा रहा हूँ, राम को सुन रहा हूँ। इसीलिए साल कौन सी है मुझे पता नहीं, लेकिन अयोध्या में मानस गणी का कथा थी, तब मैंने कहा था कि यहाँ ये घटना घटे और उसके बाद मैं अनुष्ठान के रूप में एक राम कथा भी अयोध्या में गाऊं। तो ये जो शिव संकल्प था मेरे लिए, वो आज चरितार्थ हो रहा है। इसीलिए मुझे परमानंद है। ब्रह्मानंद तो नहीं, लेकिन परमानंद। राम परमानंद का प्रतीक है, ब्रह्म है लेकिन ये परमानंद का प्रतीक है, इसलिए मुझे तो परमानंद हो रहा है।
जब बापू ने कहा कि मानस गणिका, तो मैं उन युवाओं के लिए भी ये आसान कर दूं जो शायद ये टर्मिनोलॉजी समझते नहीं होंगे, गणिका यानी सेक्स वर्कर्स के लिए। और बापू राम का नाम तो स्वीकार्यता का नाम है, वो सबको स्वीकारते हैं। तो जब आपने ये मानस कथा की, उस वक्त भी विवाद हुआ था और आज भी कई सारे विवाद हैं, लेकिन राम तो सबको स्वीकारते हैं, फिर ये विवाद क्यों होते हैं?
हम इंसान हैं, मानव है, हमारी बुद्धि की सीमा है, हमारी बिलग बिलग रुचि है, इसमें हमारा कहीं न कहीं अहंकार है। ये सबके कारण राम तो वंदे बोधमयम, शिव राम ये सब बोधमयम, बोध स्वरूप है। जहाँ बोध हो वहाँ विरोध का कोई स्थान नहीं हो सकता। लेकिन इंसान अपने अपने ढंग से करता है और ये अपना परिचय देता है, वरना ये तो वैश्विक घटना घट रही। मैंने कल परसों भी कहा कि मैं अस्सी की ओर गति कर रहा हूँ उम्र में, मैंने ऐसा किसी मंदिर का उत्सव मैंने अपनी आंखों से नहीं देखा है दुनिया में कहीं भी। पूरा, पूरी धरती पुलकित है आज मेरी दृष्टि में, पूरी धरती पुलकित है, क्योंकि ऐसी घटना फिर कभी घटे तो स्वागत करेंगे, लेकिन पहले तो कभी घटी मेरी दृष्टि में नहीं है।
मैंने जब बात विवादों की की और राम के स्वीकार्यता वाले चरित्र की बात की, तो मैं उसी से जुड़ा हुआ कुछ प्रश्न आपके सामने रखना चाहती हूँ, क्योंकि स्वामी निश्चलानंद सरस्वती ये कहते हैं कि मोदी जी लोकार्पण करेंगे, वो मूर्ति को स्पर्श करेंगे, तो क्या मैं वहाँ तालियां बजाकर जय जयकार करूँगा? मेरे पद की भी एक मर्यादा है।
अब क्या है, ये जगत गुरु है, ये हमारी संस्कृति के ज्योतिर्धर है, लेकिन आपके भी अपने विचार हो सकते हैं। तो मुझे लगता है कि उसको किसी, किसी और कारण हो सकते हैं नहीं आने का, लेकिन राम से उसको कोई विरोध नहीं, अयोध्या से कोई विरोध नहीं होगा, और कोई अपना कारण रहा होगा। ले मैं तो इतना ही कहूँगा कि आ, भले वो ना आए लेकिन आशीर्वाद तो देते होंगे, जगत गुरु है।
नहीं, मोदी स्पर्श करे मूर्ति को, क्या इसमें आ, कोई बाधा है?
राम का चरण स्पर्श तो कोई भी कर सकता है, कोई भी करता है। जो अभी आपने शब्द यूज किया कि राम स्वीकार की मूर्ति है, वो शबरी के जूठे बेर खा सकते हैं, वो एक निषाद केवट की हर बात कबूल करके जैसा वो चाहे ऐसा उस राम ने किया, ये भी कर सकते हैं।
जी,
विभीषण जैसे असुर के भाई का भी वो स्वागत कर सकता है। तो भगवान तो सबके लिए, तो उसके लिए तो कोई ये कौल किरात भील वनवासी सब राम के साथ जुड़े थे और सब उससे बातचीत करते। लेकिन परम पूज्य जगत गुरु के मन में क्या होगा वो तो वो बताए तभी पता लगता है। बाकी राम से किसी का विरोध नहीं हो सकता और वो आशीर्वाद भी देते होंगे। और मैं प्रार्थना करूं कि आप ज़्यादा आशीर्वाद दें कि उत्साह कई गुना बढ़े।
प्रश्न ये भी पूछा गया कि क्या आधे अधूरे मंदिर में भगवान जी की प्राण प्रतिष्ठा की जा सकती है?
अब क्या है कि ये शास्त्र का निर्णय, शास्त्रवेताओं ने ये सब किया होगा, मुहूर्त निकाला होगा, तो ये कोई ऐसे तो नहीं घटना घट गई, तो उसके बारे में मैं कुछ टिप्पणी नहीं कर सकता, क्योंकि सबने राय तो दी होगी और इस राय के कारण ये तो मंदिर पूरा हुआ कि न हुआ। मुझे तो मेरी दृष्टि में ये मुहूर्त है कि नहीं, शिखर पूरा हुआ कि नहीं, कोई आ रहा है कि नहीं, कोई नहीं, मेरी दृष्टि में मेरा राम है। केवल मैं राम को देखकर उत्साहित हूँ, परमानंद में हूँ। जो राम इतने सालों से जो प्रतीक्षा में थे वो राम मेरे केंद्र में है, बाकी और चीज़ों से मेरा कोई लेना देना नहीं, मैं उसकी झांकी करूँ।
आ, क्योंकि ram mandir की प्राण प्रतिष्ठा हो रही है, इसलिए मेरा भी बड़ा सौभाग्य हो रहा है कि बड़े गुणी जनों से मेरे संवाद हो पा रहे हैं। तो ऐसे ही एक गुरुजी ने बोला कहा कि जब प्रभु श्री राम ने शंकर जी की आराधना की, तपस्या की रामेश्वरम में, तब उन्होंने कौन सा शिखर बनाया था? आप इसे किस तरीके से समझते हैं?
वो तो जिस महापुरुषों ने कहा वही ज़्यादा कह सकते हैं, लेकिन वहाँ तो कोई मंदिर नहीं बना होगा। शिवलिंग वहाँ स्पष्ट लिखा है मानस में, लिंग थापी विधिवत करी पूजा। शिव जी का लिंग स्थापन किया शिव जी को और पूजा की है, तो कोई मंदिर तो बाद में बना होगा, ये जो कालांतर में बना होगा। तो भगवान राम का ये पूरा आसमां शिखर है, पूरा आसमां उसका शिखर है, चांद सितारे उसकी ध्वजा फहरा रहे हैं और ये पूरा जगत उसका मंदिर है, मंगल मंदिर है परमात्मा। फिर भी शास्त्र के आधार पर क्या है मैं नहीं जानता, सब अपनी अपनी राय दे रहे हैं।
अब तो हम वहाँ पहुँच गए हैं कि अब जल्दी उस झांकी करें, अब और, और बहस में न जाते हुए।
आप जब ये बोल रहे हैं तो बड़ी उत्सुकता दिखाई दे रही है आपके शब्दों में, आपके चेहरे के भाव में भी। बापू, अ, ram mandir में प्राण प्रतिष्ठा से पहले बहुत सारे कर्मकांड होने जा रहे हैं, बहुत सारी पूजन विधि हो रही है, लेकिन, अ, जो सबसे बड़ा, जो मेरी समझ में, छोटी सी समझ है मेरी, लेकिन जो मेरी समझ में कहता है कि जो मन का भाव होता है वही सबसे बड़ा होता है। मानस में इसे किस तरह से समझाया गया है?
भगवान राम ने कहा कि मुझे ये पूजा तो होनी चाहिए, ये सब विधि विधान होना चाहिए, और जो हो रहा है, जो किया जा रहा है, वो मुझे काशी के पंडित, अयोध्या के पंडित और इन, इन, इन जो, जो अधिकारी गण हैं उसको पूछकर हो रहा है, और फिर और जनता अपने अपने ढंग से कर रही। लेकिन मूल में तो राम को प्रेम प्रिय है, ऐसा मानस में राम ही केवल प्रेम प्यारा, जिसको जानना वो जान ले राम को। हाँ, उसकी पूजा तो हम करते हैं, मैं भी करता हूँ सबके, लेकिन राम को इतनी पूजा प्रिय नहीं है, राम को प्रेम प्रिय है। शबरी कहाँ पूजा विधि जानती थी, क्या जानती थी? प्रतीक्षा ही उसकी पूजा थी कि मेरे द्वार एक बार आएंगे। केवट कौन सी पूजा विधि जानता था, लेकिन केवट के प्रेम ने राम को वश कर दिया। तो राम को प्रेम प्रिय है। तो ये सब प्रेम के कारण, मन के भाव के कारण पूरे देश को इस तरह जागृत करना बहुत कठिन है। ये राम की इच्छा से हो रहा है, और जो निमित्त बन रहे सब यशस्वी बड़भागी है। जो इसके का-, इसमें निमित्त बने ये सब साधुवाद के पात्र है।
आपने निमित्त की बात की, क्या प्रधानमंत्री मोदी इसके निमित्त हैं? एक निमित्त वो भी है?
बिल्कुल, उसको भी हम आदर देना चाहेंगे, क्योंकि ये नहीं होता तो ये नहीं होता, और कितने साल प्रतीक्षा करनी पड़ती। मैं दो, मुझे कोई राजसत्ता से, कोई सियासत से कोई लेना देना नहीं, लेकिन एक व्यक्ति का संकल्प, राष्ट्र का एक हमारा नेता, यशस्वी प्रधानमंत्री, उसका भी तो योगदान, और इससे पहले कई लोगों का योगदान है। अब क्या है कि हमारे देहात में जब नवरात्रि का यज्ञ होता था तो एक व्यक्ति कोई सौ रुपया दे, वो मुख्य पूजा में बैठते थे, बाकी हर घर से कोई घी ला करके एक चम्मच घी चढ़ाते थे। पूरा देश इस प्रेम यज्ञ में अपनी अपनी आहुति दे रहे, लेकिन प्रधान रूप में यशस्वी प्रधानमंत्री दे रहे हैं, तो यश तो उसको भी मिलना चाहिए, कोई तो निमित्त बना है। मेरा ऐसा मानना है कि आज जो परिस्थिति, ये परिस्थिति देश में नहीं होती तो ये मंदिर कभी नहीं बनता।
और सत्तर साल निकल जाते।
बापू, विपक्ष ये कहता है कि श्रेय मोदी को क्यों? क्योंकि फैसला सुप्रीम कोर्ट का था, मंदिर बन रहा है जनता के पैसे पर, जनता के दान पर, तो मोदी ने क्या किया?
जहाँ विरोध होता है वहाँ बोध नहीं होता है, और जहाँ बोध होता है वहाँ विरोध नहीं होता है। तो ये तो राजनीति है, चलती रहती है, मुझे इससे कोई लेना देना नहीं।
और जो राम मंदिर की का विरोध कर रहे हैं, मैं कहती हूँ राम मंदिर का विरोध कर रहे हैं, वो राम का विरोध नहीं कर रहे हैं। ये बात मैं पहले स्पष्ट कर दूँ, वो राम का विरोध नहीं कर रहे हैं, वो कह रहे हैं कि राम तो हमारी भी आस्था के प्रतीक हैं, लेकिन इसे चूंकि एक राजनीतिक कार्यक्रम बना दिया गया है, इसलिए हम प्राण प्रतिष्ठा की तिथि पर नहीं आ रहे हैं।
जी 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 हाँ। जो जो मुद्दा बना गया, बनाया गया हो मुबारक, मुझे मेरे राम से लेना देना है। मैं तो उसकी झांकी के लिए अभी से उत्सुक हूँ, बाकी मुझे क्या मुद्दा बना, किसने क्या किया, किसने क्या पॉलिटिक्स किया, वो जाने।
और जो रामचरितमानस को लेकर ही प्रश्न उठाते हैं, आप उन्हें क्या कहेंगे?
पूरा रामचरितमानस वो पढ़े तो सही, जिसने राम मानस की एक एक दोहा तक नहीं पढ़ा, ऐसे लोग न जाने बिल्कुल निर्मूल, जिसका कोई जड़ नहीं, ऐसी बातें कर रहे हैं। कम से कम एक बार मानस का पाठ तो करें। जो जो कहते हैं राम ये खाते थे, ये पीते थे, आदि आदि जो बात,
राम मांसाहारी थे, जितेंद्र अवार्ड ने कहा।
ये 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 तो ये तो कितने रुग्ण चित्त का आरोप है, कितना रुग्ण, इससे बीमारी कोई नहीं। मैं मानस का गायक हूँ, मेरी जिम्मेवारी के साथ मैं कह सकता हूँ, कंद मूल फल सुरस अति, यही भगवान ने पाया है। जंगल में बोले, कई लोग कहते हैं कि जंगल में सब्जी का, जंगल में नहीं मिलती सब्जी क्या? जंगल में औषधि नहीं मिलती, जंगल में कंद नहीं मिलते, जंगल में मूल नहीं मिलते, फल नहीं मिलते। तो प्रभु ने ये ये तो स्पष्ट है, मानस देखना चाहिए। अथवा तो समय लेकर मैं विनोद में कह रहा हूँ, morari bapu की एक कथा सुननी चाहिए।
<laughs> और जो ये कहते हैं मानस भेदभाव सिखाता है, तो राम के चरित्र से ही आज उन्हें समझाइए ना कि भेदभाव मन में होता है, मानस में नहीं है।
लेकिन राम ने कहाँ भेदभाव, कौन सा भेदभाव राम ने किया, और मानस ने भी कौन सा भेदभाव किया? जो अहल्या का स्वीकार कर सकते हैं, जो केवट का स्वीकार कर सकते हैं, असुर का स्वीकार कर सकते हैं, बंदरों का स्वीकार कर सकते हैं, इवन पत्थरों का स्वीकार कर सकते हैं, आदिवासी वनवासी अंतिम व्यक्ति का स्वीकार कर सकते हैं। एक एक कुत्ता शिकायत करने के लिए राम दरबार में आए तो कुत्ते की भी शिकायत राम ने सुनी। ऐसा प्रेम राज्य दुनिया में कहाँ होगा? तो यहाँ कोई भेद का कोई प्रश्न नहीं मेरी दृष्टि में।
एक वैसे तो इतना अच्छा सकारात्मक माहौल है, मैं कोई नेगेटिव क्वेश्चन करना नहीं चाहती थी, लेकिन क्या करूँ, अ, सत्य का बोध तो आप करा सकते हैं, वो ताकत आपके अंदर है। जो ये कहते हैं कि बौद्ध मठों को तोड़कर मंदिरों का निर्माण किया गया। श्रावस्ती में हम हैं और श्रावस्ती तो, अ, बुद्ध यहाँ पर आए, अपना इतना समय, इतना काल उन्होंने यहाँ पर बिताया। ये कैसा आरोप है कि बौद्ध मठों को तोड़कर मंदिरों का निर्माण करवाया गया था?
मैं इससे अवगत नहीं हूँ, मेरे, मेरा कोई इसमें कोई माहिती मेरे पास नहीं कि ऐसा किया हो, खबर नहीं। लेकिन मानो कि कहीं मैं इससे सहमत नहीं हूँ क्योंकि मेरा इसमें ज्ञान नहीं है, इसलिए मैं इसमें प्रवेश नहीं कर पाऊँगा, तो मैं कोई कमेंट करना नहीं चाहता।
हम्म। हम्म। हम्म।
लेकिन मानो ये जो ram mandir तोड़ा गया, कहीं कुछ तोड़ा गया, विध विध लोग हमारे देश में आए उसने किया, लेकिन <clears throat> राम का मंदिर तोड़ सके, राम को नहीं तोड़ पाए। कोई इमारत को लाख प्रयत्न करे लेकिन बुद्ध को नहीं तोड़ा जा सकता, और को जो तोड़े। लेकिन मुझे पता नहीं कि यहाँ ये तोड़ा गया, ये क्या, मुझे ख्याल नहीं।
नहीं, ऐ-, ऐसे बद्रीनाथ मठ को लेकर भी स्वामी प्रसाद मौर्य पहले कह चुके हैं कि बद्रीनाथ जी के मंदिर के साथ ये हुआ था, वहाँ बौद्ध मठ था, फिर वहाँ <laughs> बद्रीनाथ जी का मंदिर बना दिया गया। ऐसे अलग-अलग तरीके के आरोप लगते रहते हैं। बापू, अ, मैं अब र-, सिर्फ और सिर्फ राम की बात करना चाहती हूँ। रामत्व को कैसे पाया जा सकता है? राम ऐसे मर्यादा पुरुषोत्तम हैं, कई बार तो, अ, लोगों को सुनते सुनते ये लगता है, गुरुजनों को सुनते हुए लगता है कि उन तक तो पहुंच पाना ही नामुमकिन है, और ये कलयुग में कैसे संभव है?
राम को किसने नहीं पाया, केवल परिचय बाकी है। राम किसी से दूर नहीं है और हम चाहे तो भी राम से दूर नहीं। प्रश्न है परिचय का, और परिचय हो जाए तो राम तुरंत समझ में आ सकते हैं। और परिचय कराने वाला कोई बुद्ध पुरुष, कोई सदगुरु होना चाहिए जो हमें परिचय करे। बाकी परमात्मा किसको प्राप्य नहीं है, परिचय भर की बात है ऐसा। और राम को पाना है तो एक ही उपाय है, प्रेम। जितना आदमी सत्य का आचरण ज्यादा करेगा, जितना आदमी दुनिया से प्रेम करेगा और जितना आदमी करुणा में जिएगा, वो राम को इस कलिकाल में भी प्राप्त कर सकता है, राममय हो सकता है। मेरी समझ में ऐसा है।
लेकिन, अ, ये डिजिटल दुनिया, इतने सारे डिस्ट्रैक्शंस हैं, लोग काम के पीछे भाग रहे हैं, पैसे के पीछे भाग रहे हैं, कोई नाम के पीछे भाग रहा है और अपने आप ही अहंकार, अभिमान इसके साथ बाय डिफ़ॉल्ट आ जाता है, वो कैसे दूर होगा फिर?
वो थक जाएंगे, वो थक जाएंगे, उसको दौड़ने दो, पूरा दौड़ लेंगे फिर थक जाएंगे। गिरनार की स्पर्धा होती ना तो ऊपर चढ़ जाने के बाद थक जाते हैं। हाँ, कोई प्रथम आए कोई दूसरा आए, ये सब हो सकता है, थक जाने दो। बाकी राम के बिना आराम नहीं, राम के बिना विश्राम नहीं।
कई बार ऐसा नहीं लगता बापू, आप तो 64 साल का आपका राम की सेवा में जीवन अ, निकल गया, आप खुद कह रहे हैं कि मैं 80 अ, तक पहुंच रहा हूँ।
अब एक साल के बाद अस्सी में प्रवेश कर लूंगा, आनंद आ रहा है, जल्दी अस्सी आ जाए।
<laughs> कभी आपको थकान या कभी कोई विचलन मन में महसूस होती है?
नहीं नहीं, मेरा व्यासपीठ मेरा विश्राम है। मैंने आज तक कोई मुझे बताए कि morari bapu पंद्रह दिन का रेस्ट करने के लिए कथा बंद कर कहीं हॉलीडे, मैं कभी नहीं गया। मैं निरंतर व्यासपीठ, पंद्रह दिन बीच में चले जाते हैं तो हम थक जाते हैं कि कब फिर हम व्यासपीठ पर बैठ जाएं। ये मेरा परम विश्राम है, ये मैं उसका उदाहरण हूँ, मुझे कोई थकावट नहीं।
बापू, आप अगर किसी को कह दें कि आज मैं आपके यहाँ भोजन करूंगा, लोग पलकें बिछाकर आपका स्वागत करेंगे, फिर भी आप भिक्षा लेकर भोजन करते हैं, भिक्षा लेकर आप भोजन करते हैं।
हाँ? भिक्षा इतना पवित्र शब्द है जो भगवान बुद्ध के समय में है, उसकी विशेष प्रतिष्ठा हुई। शंकराचार्य भगवान हमारे आए हैं, भिक्षा की महिमा और बढ़ी। तो भिक्षा भाव से जो भोजन करता है वो निरंतर उपवासी है, खाते हुए भी। तो मुझे कोई भोजन करने के लिए निमंत्रित करे तो वो तो तैयारी करेंगे, इसमें भी मुझे मेरे जो स्वीकार है, मुझे कोई तकलीफ नहीं। लेकिन मैं अचानक किसी के दरवाजे पर मेरा लकड़ी का पात्र रखकर बोलूं कि जो हो दो, रोटी हो तो रोटी दो, कुछ न हो तो आटा दो। ऐसी भिक्षा भी मैंने अभी भावनगर की कथा में था तो ऐसी भिक्षा की, हर द्वार पर जाता था, बोले रोटी नहीं तो आटा दो, तो आटा लेगा कर। तो ये जो मेरे स्वभाव, मेरे जीवन की स्वाभाविक गति है, मुझे भिक्षा का बहुत आनंद आता है। और भिक्षा देने वाले के आंखों में मैं सीताराम देख लेता हूँ उसी समय कि शरीर इस आदमी का है लेकिन भिक्षा सीताराम दे रहे हैं, इनकी आंखों में सीता और राम का दर्शन होता है।
बापू, जब आपने कहा कि सीता राम आप देखते हैं तो हम भी आ, मानस के ज़रिए ही सीता राम की छवि देखते हैं या फिर वो उन तस्वीरों के ज़रिए जो अलग-अलग चित्रकारों ने उकेरी है? मानस सीता राम की छवि कैसे बताती है?
सीताराम की छवि मानस में पल पल पर, लेकिन राम की छवि जाकी रही भावना जैसी, जिसके मन में जो भाव होगा ऐसी राम की छवि वो देख सकता। जनकपुर में स्वयंवर की भूमि में धनुष यज्ञ में राम गए तो गोस्वामी जी लिखते हैं कि किसी को कुछ देखा, किसी को कुछ देखा, किसी को कुछ देखा, तो अपनी अपनी भावना के अनुसार राम। और राम जी को छोड़ो ना, एक व्यक्ति के प्रति आपके मन में पूर्वाग्रह है तो आपको दुश्मनी दिखाई देगा, और एक व्यक्ति के प्रति आपका पक्षपात है, मेरा है तो इतना बुरा हो तो भी नहीं, ऐसा आदमी कोई है ही नहीं, ऐसी भलाई की। तो एक व्यक्ति भी अपनी भावना के नजरिया से हम देखते हैं तो ब्रह्म तो जैसी जिसकी भावना ऐसा दिखता।
बाल स्वरूप में राम आपको कैसे दिखते हैं?
देखो, हमारे शिव जी के इष्ट देव बाल स्वरूप है, बाल राम जी। बंदा बाल रूप सोई राम। राम कथा आरंभ करते तो अपने बाल रूप का। हमारे भुसुंडी जी भी बाल रूप के उपासक है। वो पांच साल तक अयोध्या में प्रभु की बाल लीला चलती है। तो बाल रूप तो एक एक संसारी का बालक भी ईश्वर जैसा लगता हो, तो मेरा ठाकुर जब बालक बन करके ठुमका ठुमका लेता होगा तो कितना सुंदर लगता होगा। तो लेकिन मैं ये बता दूं कि मैंने इष्ट के रूप में बाल रूप को नहीं रखा है, मैंने वनवासी राम को रखा है। मेरा इष्ट वनवासी राम है जो दर दर गया। मेरा इष्ट देव केवल कौशल्या की गोद में खेलने वाला नहीं है, हर आंगन में जाने वाला है। तो मेरा इष्ट देव, मैं पहले जो राम की छवि वो मेरा वनवासी रूप है, और यहाँ मैं प्रकरण भी मानस वनवास लेकर बोल रहा हूँ कि वनवास शब्द ही मुझे बहुत अच्छा लगता। लेकिन बाल रूप की छवि गोस्वामी जी ने जो चित्रित की है, गजब की है। बाल रूप तो बाल, एक छोटा बालक भी ईश्वर है, तो राम जब बालक बनेगा, ईश्वर बालक बनेगा, तो, तो वेद भी चुप, कविगण चुप, वक्ताओं की बोली चुप, केवल महसूस किया जा सकता।
आपने वनवासी राम को अपना इष्ट क्यों माना?
राम राज्य जो हुआ वो वनवासी राम के कारण हुआ, राजा राम के कारण नहीं हुआ।
राम को युवराज पद दिला दिया जाता, कई कई बीच में ना आती माता जी, और राम को युवराज पद दिया जाता तो राम राज्य नहीं आता। राम राज्य लाने में वनवासी राम ने ही योगदान किया। ये चौदह साल का जो पीरियड था वो राम राज्य। तो एक तो उदासीन राम है, वनवासी है, थोड़े में गुजारा करते हैं, ज़्यादा कोई ज़रूरत नहीं है वो राम, और प्रेम का प्रसार प्रसार करते हैं। तो ये, ये मेरे मन की छवि है, उसका ज़्यादा कारण मैं नहीं बता सकता।
आपने राम राज्य की बात की, क्या ram mandir की प्राण प्रतिष्ठा के साथ भारत में राम राज्य की स्थापना हो पाएगी?
राम राज्य हो इसकी प्रक्रिया बहुत समय से चल रही है, और ये ram mandir हो जाए, वो ये प्रतिष्ठा हो जाएगी, उसके बाद मुझे लगता है कि उसके अच्छे अच्छे परिणाम आने लगेंगे। मैं कई सालों से बोल रहा हूँ कि भारत के माध्यम से विश्व का बहुत शुभ होने वाला है, बहुत। मानी ये कायनात, ये दुनिया बनी होगी तब भी इतना शुभ नहीं हुआ होगा, इतना शुभ विश्व का होगा भारत के माध्यम से। आप कहें कि प्रमाण दो तो मैं प्रमाण नहीं दे सकता, लेकिन मेरी तलगा जरड़ी आंखें बहुत दूर का देख रही, काश मैं भी ये देख कर जाऊं। आने वाली पीढ़ी जरूर देखेगी कि अयोध्या के मंदिर के बाद इतना सगुन बरसेगा। तो अच्छा, अच्छा, ये, ये पड़ाव अच्छा है, इस पड़ाव से बहुत दिव्य गति होगी और तेजी से हम प्रेम राज्य को और चलेंगे।
भारत को विकसित होते आप देख रहे हैं, आप क्योंकि पूरे भारत में ही नहीं विश्व में भी भ्रमण करते हैं, तो भारत की छवि विकसित होते हुए लोगों के मानस में छप रही है।
जी बिल्कुल, भारत विकास कर रहा है, इस सत्य को अनादर नहीं करना चाहिए। कोई पूर्वाग्रह हो, कोई माने न माने बात, बाकी आप देखो कि कितने प्रकार की विकसित देश है। अब उसके कारण में मैं नहीं जाऊं, जिसको आलोचना करनी वो तो आलोचना ही करेंगे। हम कभी ऐसे रोड नहीं देख पाए थे जो फोर ट्रैक है, सिक्स ट्रैक है, कितने प्रकार से आज पूरी दुनिया भारत को इज्जत दे रही है। तो ये तो मुझे तो लगता है कि, लेकिन मेरा एक मानना जरूर है कि विकास, अकेला विकास काम नहीं करेगा, विश्राम भी मिलना चाहिए। विकास हमारी महत्वाकांक्षा बढ़ा देगा और विश्राम खंडित, तो विकास और साथ साथ विश्राम भी प्राप्त हो, और ये मंदिर फिर विश्राम देने का काम करेगा। विकास तो हो रहा है और राम विश्राम भी देगा।
राजनीति का केंद्र नहीं बनेगा, 24 का चुनाव है, लोगों के तो केंद्र में राजनीति भी चल रही है।
अब देखो, राम कल्प तरु है, उसकी छांव में बैठकर जो जो संकल्प करे वो पूरा करता है। जिसके पास जितना पात्र होगा वो पाएगा। बाकी मैंने फिर एक बार कहूँ, ये 24 के लिए हो रहा है कि किसके लिए, मुझे इससे कोई लेना देना नहीं, मुझे केवल राम ही मेरी आंखों में है, बाकी ये कोई नहीं है।
अंतिम प्रश्न, अच्छा पात्र कौन हो सकता है?
किसके लिए?
आपने कहा कल्पतरु है, उसकी छाया में जो जैसा पात्र लेकर जाएगा वैसा उसको आशीर्वाद मिल जाएगा।
हाँ, हाँ। जी जी जी।
तो अब मैं ये बोलूं कि अगर राजनीति का कटोरा लेकर जाए या आध्यात्म की दृष्टि से शांति के इच्छा से जाए, भक्ति के इच्छा से जाए।
अब तो क्या है कि जो जिसकी इच्छा होगी, कोई सत्य के लिए जाएगा, कोई सत्ता के लिए जाएगा, जिसकी जो इच्छा होगी, जो जिसकी होगा और जिसकी पात्र की मर्यादा होगी। मेरा तो इससे कोई वास्ता नहीं।
बापू बहुत बहुत धन्यवाद IndiaTV को समय देने के लिए, और आपकी भी प्रतीक्षा रहेगी, आप भी पधार रहे हैं और अयोध्या राम जी के जन्मभूमि पर। बहुत बहुत धन्यवाद।
आपके दर्शकों के लिए 22 तारीख की एडवांस में बहुत बहुत बधाई, शुभकामना। परमात्मा राम आपके दर्शकों को, आपकी टीम को बहुत बहुत प्रसन्न रखे और सत्य प्रेम और करुणा के प्रति प्रपन्न भी रखे, ऐसी हनुमान जी के चरणों में प्रार्थना करता हुआ आप सभी को मेरा प्रणाम। जय सिया राम।